2017 होंडा CRF 450 होंडा हमेशा इसकी गुर्वत्ता और स्थाइप्ट्रों के लिए जाना जाता है लेकिन पिछले कुछ सालों से CRF 450 की गमियों ने वाइप की ताकत को बढ़ा दिया है 2017 के लिए डिग्रेट 450 के साथ बतलना चाहता है CRF 450 के लिए होंडा का अप्डेश इंजिल को बेहतर बनाना ही नहीं था वालकी चेसस, एर्कोनॉमिक्स और हांटिंग भी शामिल था यूनिकॉम इंजिन से शुरू होकर हॉंडा ने उलेकन या कम लूलियों के लिए कई अपडेट किये हैं कि CRF को एक वैक कल्पिक एलेक्रिक स्टॉक सिस्टम के साथ बतल दिया जा सकता है जो हॉंडा डिलाशिट के माध्यम से 600 डॉलर के लिए उपलब्ध हैं यह है एक ही किट है जो नए CRF 480RX पर मानक आ जाएगा इस CRF 480RX पर एक तीस मिली मीटर संक्यून क्रॉस सेक्शन है और आखिरगार अंत के रूप में एक ही समगरे वज़न को बरतर आपका है नया वसंत का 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 प्रगती शील है क्योंकि यह खुबसूरत है पिछली बीडी के CRF पर एर कांडा आसानी से छोटे हिट में स्ट्रोक के मार्थिम से और जाएगा कर दो में एक ही समगरे यह खुबसूरत है